Haryana चुनाव को लेकर सभी दलों ने तैयारियां तेज कर दी हैं। ऐसे में नेताओं के पाला बदलने की खबरें भी सामने आ रही हैं। इस बीच राज्य के पूर्व सी एम और केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल खट्टर के भतीजे रमित खट्टर कांग्रेस में शामिल हो गए। रोहतक से विधायक भारत भूषण बत्रा की मौजूदगी में रमित खट्टर ने कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण की। राज्य में हुए इस सियासी हलचल को बीजेपी के लिए बड़े झटके के तौर पर देखा जा सकता है। भगवान महाकाल का आशीर्वाद लेने के बाद राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने महाकाल महालोक में मूर्तियों का निर्माण कर रहे शिल्पकारों से संवाद किया। इस दौरान शिल्पकार भावुक हो गए। उन्होंने पाषाण के शिवलिंग राष्ट्रपति को भेंट स्वरूप दिए। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने शिल्पकारों को एक एक लाख रुपए प्रोत्साहन राशि देने का ऐलान किया। केंद्रीय राज्य रेल मंत्री रवनीत सिंह बिट्टू नेता प्रतिपक्ष और कांग्रेस सांसद राहुल गांधी को लेकर दिए गए अपने बयान पर कायम हैं। कांग्रेस बिट्टू की आलोचना कर रही है। बिट्टू से राहुल गांधी से माफी मांगने की मांग की जा रही है। वहीं राहुल गांधी के खिलाफ दिए गए अपने बयान पर बिट्टू को पछतावा नहीं है। बिट्टू ने कहा कि मुझे क्यों पछतावा होना चाहिए, पंजाब में हमने अपनी कई पीढ़ियां खो दी हैं। नवादा के कृष्णानगर में बुधवार रात को हुई अग्निकांड और फायरिंग की घटना को लेकर सियासी पारा हाई चल रहा है। ऐसे में इस घटना के बाद पुलिस ने अट्ठाईस लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की है। अब तक पंद्रह आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है। पुलिस ने उनके पास से तीन देसी कट्टा, तीन मिस फायर राउंड, दो खोखा और एक पिलेट और छह मोटरसाइकिल बरामद की है। हरियाणा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए भाजपा ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया। इसमें अग्निवीरों, किसानों, महिलाओं और युवाओं के लिए कई बड़े वादे किए हैं। भाजपा के घोषणा पत्र पर कांग्रेस सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने प्रतिक्रिया देते हुए इसे कांग्रेस की कॉपी बताया है। इतना नहीं, उन्होंने भाजपा पर हमला बोलते हुए कहा कि हरियाणा के लोग इस बार भाजपा कुशासन का अंत करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विधानसभा चुनावों के दूसरे चरण के लिए वीरवार को जम्मू कश्मीर के दौरे पर हैं। इस दौरान कटरा रैली में पीएम मोदी ने तीन सौ सत्तर को लेकर बड़ा बयान दिया। उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि दुनिया की कोई ताकत जम्मू कश्मीर में आर्टिकल तीन सौ सत्तर की वापसी नहीं करा सकती। मोदी आज कांग्रेस नेशनल कॉन्फ्रेंस को डंके की चोट पे कह रहा है, हम जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान के एजेंडे को लागू नहीं होने देंगे। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के गृहनगर जिला नवादा में दलित समुदाय के घरों को आग लगा दी गई। इसके बाद से ही तमाम सियासी दलों के नेताओं की ओर से इस घटना की निंदा की जा रही है। इस कड़ी में आर जे डी नेता शक्ति सिंह यादव ने भी अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। उन्होंने कहा कि ये नीतीश सरकार की लापरवाही का नतीजा है। साथ ही उन्होंने कहा कि बिहार में अब महाजंगल राज चल रहा है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी को लेकर केंद्रीय मंत्री रवनीत सिंह बिट्टू की टिप्पणी पर मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने पलटवार किया। उन्होंने कहा कि इस तरह की व्यक्तिगत टिप्पणी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए की जा रही हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि भाजपा अध्यक्ष जे पी नड्डा को रवनीत सिंह बिट्टू जैसे नेताओं पर लगाम लगानी चाहिए।
अरविंद केजरीवाल के इस्तीफे के बाद आतिशी इक्कीस सितंबर को मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगी। उनके साथ अन्य मंत्री भी शपथ लेंगे। इनमें मुकेश अहलावत का नाम शामिल है। आपको बता दें कि मुकेश पहली कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ लेंगे। मुकेश सुल्तानपुर माजरा से आम आदमी पार्टी के विधायक हैं। वो साल दो हज़ार बीस में पहली बार विधायक बने और राजकुमार आनंद की जगह लेंगे। बिहार चुनाव में भले ही अभी समय हो, लेकिन सियासी बयानबाजी लगातार जारी है। इस बीच बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने केंद्रीय मंत्री जीतन राम मांझी पर विवादित बयान दिया। दरअसल उन्होंने कहा कि जीतन राम मांझी का नाम जीतन राम मांझी है, लेकिन लोग उनको प्यार से जीतन राम शर्मा बुलाते हैं।